क्वेश्चन को अगर आप समझेंगे तो बहुत तेजी से सॉल्व करेंगे, नहीं समझेंगे तो बहुत टाइम लगाएंगे। देखिए ये जो क्वेश्चन है हम आप लोगों को बता देते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन हम आप लोगों को बता दें, रेलवे ग्रुप डी एग्जाम, ध्यान दीजिए आप सब student, railway group D exam 2018 में, ध्यान दीजिएगा, और उसके पहले भी कई बार ये रिपीट किया है। रेलवे में क्या होते हैं, एक एक प्रश्न आप देखेंगे पंद्रह पंद्रह बीस बीस बार दस दस बार रिपीट करते हैं सेम क्वेश्चन। तो आपको पढ़ने की जरूरत है। हम प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कवर करा रहे हैं, तो पढ़िए, मन लगा कि आप लोग तैयारी करिए। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है तीन संख्याओं का औसत सोलह दशमलव पांच है, पहली दो संख्याओं का औसत पंद्रह दशमलव पांच जबकि अंतिम दो संख्याओं का औसत अठारह दशमलव पांच है। तीनों संख्याएं हैं, वो तीनों संख्याएं कौन है ये आपको बताना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर ले देते हैं, तीन संख्याएं मानते हैं ए बी सी इस प्रकार से। तो ए बी सी मानेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, सॉल्व तो होगा लेकिन टाइम लगेगा। ए बी सी आपको नहीं मानना है, हम आपको आसान तरीका बता रहे हैं, सबसे आसान तरीका, जो सबसे आसान तरीका है मेथड वन, आप लोग नोट करिएगा, गो थ्रू ऑप्शन। क्या है? Go through option. देखिए गो थ्रू ऑप्शन में भी सारे ऑप्शन नहीं चेक करना है, ऐसे नहीं है कि आप सबको चेक करिए। देखिए तीन संख्याओं का औसत क्या है, सोलह दशमलव पांच, तो तीनों संख्याओं का योग क्या होगा, सोलह दशमलव पांच गुने तीन, सोलह तीन अड़तालीस, पांच तीन पंद्रह, यानी वन पॉइंट फाइव, ये होगा उनचास दशमलव उनचास दशमलव पांच। क्या होगा योग, क्या होगा तीनों संख्याओं का, उनचास दशमलव पांच। देखेंगे किसका उनचास दशमलव पांच आ रहा है, ये उनचास दशमलव पांच नहीं होगा, उनचास दशमलव पांच होगा नहीं। देखिए सोलह चौदह जोड़ेंगे चालीस, सॉरी सोलह और चौदह तीस, तीस बीस पचास, ध्यान दीजिएगा, उसके बाद भी अभी आधा आधा बचा है, नहीं। देखिए आगे देखिए बारह अठारह तीस, तीस और अठारह ये क्या होगा अड़तालीस, अड़तालीस आधा आधा ये डेढ़ हो जाएगा, अड़तालीस एक उनचास दशमलव पांच, क्या हो रहा है उनचास दशमलव पांच। और नीचे वाला देखिए सत्रह तेरह, यहां पे पॉइंट वाला भी नहीं जोड़ रहे, तेरह और सत्रह आप जोड़ेंगे तीस, और तीस में दोस्तों उन्नीस जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा उनचास, उनचास एक पचास दशमलव पांच होने लगेगा, ये भी नहीं होगा। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देख रहे हैं कुछ किए, पेन उठाए, बिल्कुल भी नहीं, पेन उठाने की जरूरत ही नहीं है। सोलह तीन अड़तालीस और डेढ़ उनचास दशमलव पांच, यही तो किए, ओरल है, बस हम समझाने के लिए ये चीज लिख रहे हैं, पेन उठाने की जरूरत नहीं है। अगर आप इस प्रश्न के लिए ध्यान दीजिए, अगर आप इस प्रश्न के लिए ए बी सी मानेंगे, समीकरण बनाएंगे, सॉल्व करेंगे तो मिनिमम पांच मिनट आपको लगेंगे। अगर आप तेज हैं तब भी दो तीन मिनट आपको लगेंगे, ठीक है। हाँ।